नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी फीमेल हथेली, आप महिला जातिका हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आ रखी है। देखिएगा, हथेली का आकार एक पूरी तरह से आयताकार है। निश्चित रूप से एक रिसर्च वाला व्यक्तित्व, एक खोजी प्रवृत्ति वाला व्यक्तित्व आपका रहेगा और एक अपने आप में फिलॉसफी बनाने वाला जो व्यक्तित्व है आपका रहने वाला है। अगर हम यहाँ पे करियर का मामला देखते हैं तो जिसमें बोलने से बहुत ज़्यादा काम चलता हो या जिसमें मस्तिष्क से बहुत ज़्यादा काम चलता हो, शारीरिक मेहनत की ज़रूरत कम रहती हो, रहती तो हो लेकिन कम रहती हो, ऐसा करियर आपके लिए ज़्यादा सुटेबल रहेगा, ज़्यादा तरक्की देने वाला रहेगा और कामयाबी भी आप ऐसे करियर में खूब पाएंगे। दूसरी बात आप गौर कर लेना, आपका जो केतु का क्षेत्र है उसमें यहाँ पे दो लकीरें दिखाई दे रही हैं और जो जहाँ से आपकी जीवन रेखा और मस्तिष्क रेखा शुरू हो रही है, यहाँ पे स्थितियाँ इस प्रकार से हैं जो आप देख रहे हैं। इसका मतलब है, एक तो आपको खुद की मेहनत और खुद के परिश्रम से ही, अपनी खुद की मेहनत और अपनी खुद के परिश्रम से अपने जीवन काल में अच्छी खासी तरक्की मिलेगी। अगर आप कहीं ना कहीं ये सोचें कि किसी की मेहरबानी से, किसी के सहयोग से मैं अपने जीवन काल में बड़ी तरक्की कर पाऊंगी, तो ये गलत है। आपको ये सोचकर नहीं चलना है। दूसरा बात, ये दोनों चीज़ें बता रहा है कि आपका जो प्रारंभिक दौर है वो कहीं ना कहीं संघर्ष की स्थिति में रहेगा, लेकिन यही संघर्ष आगे चलकर आपको हर प्रकार के सुख और हर प्रकार की वैभव की स्थिति में लेके आएगा। ये भी स्पष्ट तरीके से यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब थोड़ा सा एक जरूरी सूचना मैं आप लोगों को देना चाह रहा हूँ। परसों से 29, 30 और 31 जुलाई को, परसों से कल का दिन छोड़ करके मैं आप लोगों के बीच दिल्ली में आ रहा हूँ। दिल्ली में रहूँगा। जो लोग दिल्ली के आसपास रहते हैं या दिल्ली में रहते हैं और अपनी हथेली को दिखवाना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, तो हमसे आकर दिल्ली में मिल सकते हैं। और इसके लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं अपना WhatsApp और मोबाइल नंबर जो एक ही है वो लिख रहा हूँ, और इस वीडियो के साथ-साथ भी मेरा WhatsApp नंबर आपको दिखाई देगा।
फ़ोन उठाइए, मैसेज कीजिएगा, मैं आपका नंबर नोट कर रहा हूँ और उनतीस, तीस और इकतीस में एक डेट मैं आप लोगों को दे दूंगा और कब आना है ये भी आपको बता दूंगा। आपसे फुर्सत में मिलते हैं, आध्यात्मिक चर्चा पे मिलते हैं दिल्ली में। देखिएगा, सबसे पहली बात करते हैं करियर। और करियर, करियर के लिए करियर और धन की रेखा का होना जरूरी होता है। लेकिन आपकी हथेली में आप देखेंगे करियर और धन की रेखा यहाँ से निकल करके ये जा रही है। ठीक कब से जा रही है? ठीक 28 ईयर से, 28वें वर्ष से करियर और धन की जो रेखा है उसका उदयमान हो रहा है। लेकिन यहाँ पे रेखा एकदम क्या है, मृत अवस्था में है। आपके करियर में और आपके धन के मामले में जो स्टेबिलिटी होनी चाहिए थी, जो अस्थायित्व तो होना चाहिए था, वो नहीं दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है कम से कम तीन वर्ष अभी और लगेंगे आपके करियर में ऊंचाई आने पर। करियर और धन के मामले में जो स्टेबिलिटी है, अस्थायित्व तो है, अभी तीन साल की स्थिति आपके करियर और धन की रेखा बता रही है और इसको आपको मजबूत करके चलना है। दूसरा, अगर यहाँ पे हम बात करें, एक रेखा आपकी जो है इस प्रकार से आ रही है और एक रेखा इस प्रकार से आके यहाँ जा रही है और एक रेखा यहाँ से इस तरफ जाती हुई दिखाई दे रही है। जरा ध्यान से देखिएगा, ठीक है ना। और एक प्रकार एक रेखा यहाँ से आके और इस प्रकार से आती हुई दिखाई दे रही है। यहाँ पे एक एम का आकार भी बन रहा है। ये एम का आकार आपको 36 ईयर में अपना फायदा देगा। अभी ये एक्टिवेट नहीं है। 36 ईयर में क्या देगा? ये संपत्ति को लेके आपको बड़ा लाभ देगा, जबरदस्त लाभ देगा। और ऐसे योग भी ये बनाएगा, क्योंकि ये लकीरें फिर सूर्य पे जा रही हैं दोनों, कि आपको विदेशों से भी अच्छा खासा धन आ सकता है। ऐसी स्थितियों को ये क्रिएट कर रहा है, ठीक है ना। लेकिन ये है 36 ईयर से बड़े रूप में। इसका फायदा आपको पहले भी मिल सकता है, लेकिन बड़े रूप में 36 ईयर से है। दूसरी बात है, यहाँ पे आके दो रेखाएं मिल रही है, ध्यान से देखिएगा, किस पे है? सूर्य पे। इसका मतलब है सूर्य पे जब दो रेखाएं आके मिलती हैं और एक दूसरे को क्रॉस नहीं करती हैं जैसे आपकी है, तो ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन काल में प्रसिद्धि मिलती है, यश बहुत अच्छा मिलता है, यश की प्राप्ति होती ही होती है। ऐसा व्यक्ति कहीं ना कहीं एक ब्रांड बनकर, किसी चीज का विशेषज्ञ बनकर उभरता है, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो। ये बहुत बड़े सौभाग्यशाली व्यक्तित्व के धनी होते हैं, चाहे अभी कैसी भी स्थिति हो, लेकिन 36 ईयर से आप देखें आपके जीवन में बहुत बड़े परिवर्तन लिखे हुए हैं।
थर्टी सिक्स ईयर आपके जीवन का एक गोल्डन टाइम है और उसके बाद जीवन का बयालीसवां वर्ष, उसके बाद जीवन का सत्तावनवां वर्ष, ये आपकी गोल्डन पीरियड है और इसकी शुरुआत हो रही है थर्टी सिक्स ईयर से और इसकी मिनी शुरुआत हो रही है आपके जो है तीसवें वर्ष से, ठीक है ना, इकतीसवें वर्ष से, सॉरी इकतीसवें वर्ष से। ये स्थितियां आपकी हथेली में और ये, ये विपुल संपत्ति का लाभ भी बताता है। माने ऐसा व्यक्ति अपने जीवन काल में ऐसा धन कमाता है कि संपत्ति जोड़ता है आने वाली जनरेशन के लिए, धन भी रखता है, अच्छा खासा बैंक बैलेंस ऐसे व्यक्ति का रहता है, ज़बरदस्त बैंक बैलेंस और आने वाली जनरेशन के लिए संपत्ति जोड़ के ऐसे व्यक्ति रखते हैं। अब यहाँ पे दो चीज़ें बड़ी खराब हैं और एक चीज़ बड़ा संघर्ष की स्थिति आपको देता हुआ दिखाई दे रहा है। अब सबसे पहले देखें, आपकी हथेली में जाल बना हुआ है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपकी हथेली में रेखाओं का मकड़ जाला बना हुआ है। ये जाल अच्छा नहीं माना जाता, इसको बड़ा अशुभ चिन्ह मानते हैं और ये आपकी मुख्य चीज़ों पे बहुत ज़्यादा प्रभाव देता है। और सबसे पहला प्रभाव इसका पड़ता है आपका मन पे और आपके मस्तिष्क पे। कहीं ना कहीं जीवन में उलझन आ जाती है या जीवन पूरा तरह से उलझन में आ जाता है। दूसरी बात, कहीं ना कहीं कन्फ्यूजन हावी रहता है, व्यक्ति दुविधा में रहता है और उसकी जो निर्णय लेने की ताकत है वो क्षीण हो जाती है। ऐसे में व्यक्ति सही से डिसीजन नहीं ले पाता है कि वास्तव में करना क्या चाहिए और किस तरफ हमें जाना चाहिए, ठीक। और करियर का मामला भी इसका बाधित रहता है। दूसरा, इसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य पे पड़ता है, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, ये उन चीज़ों में प्रभाव देता है, विकार देता है या कोशिश करता है। तीसरा, इसका जो प्रभाव है आपकी आर्थिक सेहत पे पड़ता है, पैसे रुपए को लेके, ठीक है ना। आपके जीवन में आपकी हथेली में कितना भी पैसा आ जाए, अगर ये नेगेटिव ऊर्जा आपके अंदर है तो पैसा हथेली में बच नहीं पाता है। जिस प्रकार से सेविंग होनी चाहिए नहीं हो पाती है, जिस प्रकार से पैसा बचना चाहिए व्यक्ति बचा नहीं पाता है। ये आपको आर्थिक रूप से बीमार स्थिति में ले जाता है, कमजोर स्थिति में ले जाता है, दरिद्रता की ओर ले जाता है। चौथा, इसका प्रभाव आपके रिश्तों पे पड़ता है।
खासकर दाम्पत्य जीवन का रिश्ता, परिवार का रिश्ता और कुटुंब का रिश्ता, इन रिश्तों का जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में परिस्थितियाँ खड़ी हो जाती हैं। व्यक्ति को उन चरम सुख का भोग नहीं मिल पाता है। और पांचवा सबसे बड़ा, सबसे तीव्र इसका प्रभाव पड़ता है आपकी डेवलपमेंट पे, आपकी प्रोग्रेस पे। आपका जो सफलता का स्तर हो जाना चाहिए था, वो सफलता का स्तर कहीं ना कहीं माइनस की तरफ जाता है। मानी जो आपकी जीवन की नींव है, ये इसकी जड़ों को खोखला कर लेती है, हिला देती है और आपके एक विशाल, विराट और भव्य जीवन, दिव्य जीवन को उसमें समाहित कर लेती है। और जब उसमें समाहित हो जाता है तो जीवन का महत्व खत्म हो जाता है। बस फिर आदमी चल रहा होता है, कुछ नहीं है जीवन, न कोई एम है, न कोई प्रसिद्धि है, न कोई जो है उसकी जो होना चाहिए यश है, जो जीवन एक भव्य रूप में आना चाहिए वो है, कुछ नहीं रहता है। न जीवन की वास्तविक खुशियाँ रहती है, न जीवन में कोई उत्साह रहता है, न जीवन में जो है कोई ऊर्जा रहती है, न कोई मकसद रहता है। अब इसको किस प्रकार से ठीक करें? अब देखो हमारा ज्योतिष कितना सुंदर है, इसने एक सुंदर सी क्रियाएँ दे रखी हैं इसके लिए। पूजा पाठ नहीं दिया इसने, इसने कहा है कि आपका शरीर पंच महाभूतों से बना हुआ है और शरीर से ही ऐसी क्रिया करें कि जो शरीर के अंदर ये नेगेटिव ऊर्जा गई है इसको हम बाहर फेंक दें। शरीर से कुछ ऐसे व्यायाम, ऐसी क्रियाएँ, ऐसा स्नान करके। अब क्या करना है हमें? सबसे पहले मैं आपको दूंगा वनस्पति स्नान। छोटी सी प्रक्रिया है और कुछ दिनों के लिए है मात्र। ऑडियो के माध्यम से भी दे रहा हूं मैं और लिख के भी इसको दे रहा हूं आपके WhatsApp नंबर पे। दूसरा क्या दूंगा, आप जानते हैं आपके शरीर के अंदर अष्ट चक्राज है, उसमें से भी मेजर सेवन चक्राज जो है इस प्रकृति में मौजूद भगवान सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में रहते हैं। तो उनको एक्टिव रखने के लिए, जिससे जीवन दिव्य और भव्य बने, मैं आपको एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं। अब तीसरा क्या क्रिया दे रहा हूं मैं आपको? तीसरा मैं आपको दे रहा हूं एक दिव्य योग ध्यान क्रिया। भाई व्यक्ति का जो कुछ है वो अपना मस्तिष्क है ना, अपना ब्रेन है ना, ब्रेन के अलावा ब्रेन अगर ठीक नहीं है तो कुछ काम नहीं होगा। तो ब्रेन को स्वस्थ रखने के लिए, ब्रेन को एकदम एक्टिव रखने के लिए और भाग्य की उत्पत्ति हो उसके लिए मैं दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूँ, जो एक प्रकार का प्राणायाम है, योगा है और मेडिटेशन है।
इन सबको आपने इन दो चीज़ों को तीन से चार महीने तक करना है। ये तो स्नान कुछ दिनों के लिए है। और एक चीज़ मैं पूजा की दूँगा आपको, ये तो दो दो मिनट की है। भाई स्नान तो आप वैसे भी करती हैं, तो कुछ दिन हल्की प्रक्रिया करके स्नान करना है। और ये दो क्रियाएँ, एक तो व्यायाम है, आप कहीं पे भी बैठ के कर सकते हैं। एक दिव्य सूर्य क्रिया है, इसका ज़रा ध्यान रखना है, इसकी टाइमिंग होती है, उसी टाइम ये करनी होती है। तो ये भी दो मिनट की क्रिया है। ये वैसे भी व्यक्ति अपने जीवन में अपना ले तो बहुत कुछ उसको मिल सकता है, पराशक्ति दुर्लभ सिद्धि की प्राप्ति हो सकती है। ये बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत पावरफुल चीज़ है। तो ये आपको मैं दे रहा हूँ। अब यहाँ पे देखेंगे एक कमी क्या है, उसकी ओर चलते हैं। यहाँ पे वर्तमान में देखेंगे तो ये आपकी जो इंडेक्स की फिंगर है, उसके नीचे का जो ये भाग है, इसको हम कहते हैं जुपिटर का माउंट। ये हमारी हथेली में बैठने वाले प्रथम आचार्य हैं, देवगुरु बृहस्पति। ये देवताओं के भी गुरु हैं, ब्राह्मणों के भी गुरु हैं, और जो है आपके ऋषि मुनियों के भी गुरु हैं। और हमारा शरीर जो पंच महाभूतों से बना हुआ है, उसमें जो आकाश तत्व है, ये इसके मालिक है, सबसे बड़ा तत्व है जो। अब यहाँ पे देखेंगे, ध्यान से देखिएगा, ये यहाँ पे कमजोर स्थिति में है। और आप जानते हैं देवगुरु बृहस्पति चाहे आपकी जन्म कुंडली में हो, जन्म पत्रिका में हो या हस्तरेखा में हो, ये सबसे महत्वपूर्ण ग्रह है। और हमारे पौराणिक शास्त्रों में इनको कई चीज़ों का कारक माना है जो हमारे जीवन में सबसे ज़्यादा शुभ या जरूरी है। और जब बृहस्पति कमज़ोर होता है ना, आपके अंदर कितनी भी अच्छी नॉलेज हो, उस नॉलेज को इम्प्लीमेंट करने के लिए प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाता है। अगर प्लेटफॉर्म मिल भी गया तो उसको प्लेटफॉर्म को आप उस प्रकार से यूज नहीं कर पाते हो। ऐसे में अगर आपकी शादी नहीं हुई है तो शादी होने में दिक्कतें आती है, अड़चने आती हैं, समय पे शादी नहीं हो पाती है। अगर शादी हो गई है ऐसे लोगों की, चाहे महिला हो या पुरुष है, तो दाम्पत्य जीवन का जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में परिस्थितियाँ खड़ी हो पाती हैं। तीसरा, ऐसे में अगर संतान नहीं हुई है तो संतान को लेकर चिंताएँ रहती है, संतान लेट होती है, और संतान हो भी गई हो तो भी कहीं ना कहीं उसको लेके चिंताएँ जरूर रहती हैं। ऐसे में पैतृक संपत्ति को लेके भी कहीं ना कहीं वो फायदा नहीं दिखाई देता जो होना चाहिए।
और ऐसे में धन को लेके, क्योंकि बृहस्पति धन का भी कहीं ना कहीं कारक है, धन को लेके कहीं ना कहीं मध्यमता रहती है, संघर्ष की स्थिति जिसे हम कहते हैं। और सभी प्रकार की जो सुख है, जो मानव जीवन के लिए चाहिए ही चाहिए, वो मध्यम स्थिति में रहते हैं। और जब बृहस्पति इस प्रकार से डाउन स्थिति में हो, कुछ खास क्षेत्र हैं आपके जो है करियर के, चाहे वो शिक्षा का क्षेत्र हो, इंजीनियरिंग का क्षेत्र हो, चिकित्सा का क्षेत्र हो, मैनेजमेंट का क्षेत्र हो, वाणिज्य का क्षेत्र हो और कानून का क्षेत्र हो, राजनीति का क्षेत्र हो, इन क्षेत्रों में यदि आप काम कर रहे हैं या कार्य करने की सोच रहे हैं तो चीज़ें बहुत ज़्यादा मध्यम स्थिति में रहते हैं। ऐसे में वो कामयाबी व्यक्ति नहीं मिल पाती, उसको कामयाबी जो मिलनी चाहिए। और देखना ऐसे में जब बृहस्पति बहुत डाउन होने बैठ जाए, ऐसे व्यक्तियों को गुरु नहीं मिलता है। गुरु मतलब शिक्षक या कोई ऐसा व्यक्ति जो आपको पढ़ाए, है ना, मानी जब गुरु इस प्रकार से होता है तो ऐसे व्यक्तियों को मिलता नहीं सही दिशा दिखाने वाला, और कहीं ना कहीं ये जीवन में बड़ा संघर्ष करवाता है। अपने आप को व्यक्ति अकेला महसूस करता है अगर उसका गुरु ऐसा है। और आपका गुरु अभी ढाई वर्षों तक, ढाई से तीन वर्षों तक कमजोर स्थिति में बैठे हुए हैं। तो जो क्षेत्र मैंने गिनाए उनमें जो है, चाहे सरकारी नौकरी हो चाहे आपको प्राइवेट हो, इन क्षेत्रों में बड़ी कामयाबी नहीं दिखाई दे रही है, संघर्ष दिखाई दे रहा है। तो इसको ठीक कैसे किया जाए? अब आप कहेंगे आचार्य जी सब कुछ तो आप गलत ही करें, नहीं, जो एक्चुअल में हाथ में दिख रहा वही बता रहा हूँ, जो आप देख रहे हैं वही तो बता रहा हूँ मैं। आपको ये कमजोर लग रहा है कि नहीं लग रहा है? आपको हथेलियों में जाल बनता हुआ लग रहा है कि नहीं लग रहा है? दिखाई दे रहा है ना? जो चीज़ ठीक होगी वो ठीक बताऊंगा। अब यहाँ पे कमज़ोर है बृहस्पति, लेकिन इसके उपाय दिए गए हैं हमारे ज्योतिष शास्त्र में, लेकिन इसका पूजा का उपाय है, इसका कोई व्यायाम नहीं है, कोई क्रिया नहीं है, इसका पूजा से संबंधित है। और प्रकृति से अगर आप जुड़ के रहेंगे तब ये तत्व आपका जो है मजबूती स्थिति में आएगा और जबरदस्त फल देगा। इसके फल बहुत गूढ़ है, बहुत भारी भरकम फल है, फलादेश जबरदस्त है इसका। ये आपको इतना सम्मान, इतनी प्रतिष्ठा और इतनी दौलत दिला देता है ठीक होने पे कि व्यक्ति समझ नहीं आता है कि भगवान ने आसमान फाड़ के कहाँ से दे दिया मुझे। ये है इसका फायदा। अब क्या करना है, इसके लिए एक छोटी सी पूजा है, एक हल्का सा नियम है, वो जरूर दूंगा, करेगा। अब एक चीज और है आपकी हथेली में, यहाँ पे देखेंगे तो एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी हुई है और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व तो दिखाई दे रहा, बहुत अच्छा है। यहाँ पे कोवड़ है, ये आपके अंदर के ज्ञान को दिखाता है कि आपकी नॉलेज और आपकी बुद्धिमत्ता, उसका जो गुण है वो एक बेहतरीन और उच्चतम गुण है, ये उनको दिखा रहा है, इंटेलिजेंट व्यक्तित्व को, ठीक है ना। बहुत ज्ञानी है, गूढ़ ज्ञान रखते हैं अपने अंदर, व्यक्ति इंटेलिजेंट है, ये दिखा रहा है। लेकिन आपको अभी तीन चीजों से बच के चलना है जीवन में। एक तो जल्दबाजी में कोई बड़ा डिसीजन नहीं लेना है, उतावलेपन में कोई बड़ा निर्णय नहीं लेना है, और भावनाओं के वशीभूत होकर कोई बड़ा डिसीजन नहीं लेना है। अगर आप ये चीज़ नहीं करते हैं और इन चीज़ों में फंस जाते हैं तो जीवन में संघर्ष की स्थिति आ सकती है, जीवन में धन हानि की संभावना बढ़ सकती है। और ध्यान रखें, आपको व्यापार अभी कम से कम 35 ईयर तक, वैसे तो बयालीसवें वर्ष तक आपको व्यापार से बचना, बच के चलना है, और नहीं भी चलते तो 38 तक तो व्यापार से बच के चले, ना करें अच्छा है, और करें भी तो बड़ा सोच समझ कर करें, पार्टनरशिप में ना करें, व्यापार में वैसे नुकसान हो सकता है। और एक बात का ध्यान रखना, खूब मेहनत के बाद ही आपके पास अच्छा खासा धन आएगा। 36 ईयर के लगभग भाग्योदय है यहाँ पे, स्पष्ट तरीके से दिखाई दे रहा है। और मैंने पहले भी बताया 36 है, 42 है, 57 है, गोल्डन टाइम है ये आपके जीवन के लिए, ठीक है ना। ये स्थितियाँ यहाँ पे स्पष्ट दिख रही है। अब यहाँ पे चलें तो ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है इस उंगली की तरफ, यानी धार्मिक भावनाएं बहुत अच्छी रहेंगी, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा, अपने आराध्य के प्रति कहीं ना कहीं संप-, सम-, समर्पण की भावना रहेगी, ठीक है ना। यहाँ पे देखेंगे तो कुछ ज़्यादा मेहनत, कुछ ज़्यादा परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में सफलता मिलेगी। कई बार दौड़ा धूपी का काम भी करना पड़ेगा। यश पाने की इच्छा और नेम फेम पाने की इच्छा बहुत अच्छी रहेगी। अब यहाँ पे देखेंगे दोनों उंगलियां बराबर हैं, दोनों मिडिल फिंगर से छोटी हैं। धन और यश की भूख जीवन में रहेगी। पैसा और सम्मान जीवन के लिए बहुत जरूरी है, इसको, अ, समझ के आगे बढ़ेंगे। और आपके जीवन का मात्र लक्ष्य भी कहीं ना कहीं यही चीज़ें रहेंगी। सबसे छोटी उंगली अगर हम देखते हैं तो इस प्रकार से दिखाई दे रही है। धन कमाने की ललक बहुत अच्छी रहेगी, लेकिन यहाँ पे देखें तो पूरा नहीं पहुँच पा रहा है ये। तो धन के प्रबंधन में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में और कम्युनिकेशन स्किल्स में थोड़ी कमी भी दिखाई दे रही है, कमी भी रहेगी।
यहाँ तक नाखून बढ़ाएं तो ये कमियां दूर होगी। यहाँ पे हृदय रेखा देखें पूरी तरह से झुक रही है इसकी तरफ, थोड़ा भाव किस्म का व्यक्तित्व तो ज़्यादा रहेगा, यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रहा है। लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी इन दोनों ग्रहों के प्रभाव पड़ने के कारण महत्वाकांक्षाएं बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और सोच एकदम पॉजिटिव स्थिति में आ जाएगी बहुत आगे बढ़ने की। गुरु का प्रभाव पड़ने के कारण एक टॉप लेवल तक पहुंचने की इच्छा रहेगी। शनि का प्रभाव पड़ने के कारण इन किन प्रकार जो भी आपसे हो सकता है आगे बढ़ने के लिए करेंगे। यहाँ पे अगर हम देखें मस्तिष्क रेखा अंत में दो भागों में बटी हुई दिखाई दे रही है। क्रिएटिविटी बहुत अच्छी रहेगी आपकी और एक से ज़्यादा स्रोतों से धन का अर्जन करने का प्रयास करेंगे आप और अच्छी खासी यात्राओं का लाभ भी आपको मिलेगा। यहाँ पे अगर हम देखें घूमने फिरने की जो शौकीन है आप, वो शौक आपका जरूर पूरा होगा और जो एक लग्जरियस लाइफ जीने का शौक है, आप यकीन मानिएगा आपके पास पूर्ण लग्जरी है, लेकिन वो पूर्ण ऐश्वर्य आपको ठीक चालीस के बाद मिलेगा। बहुत बड़ा ग्लैमर, चकाचौंध, कहते हैं ना रातों रात किस्मत बदल गई, वो स्थिति आ रही है ठीक फोर्टी टू ईयर में, चालीस के बाद ये स्थिति यहाँ पे दिखाई दे रही है। और अपने जन्म स्थान से दूर बड़ी तरक्की है, जन्म स्थान से दूर कर्म क्षेत्र है, कर्म स्थान है आपका। जन्म स्थान में अगर रहेंगी तो एक साधारण व्यक्तित्व बन के रहेगा, इससे ज़्यादा कुछ नहीं रहेगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है। शुक्र का पर्वत देखें तो पीछे की तरफ झुक रहा है, ये आपके घूमने फिरने के शौक को बताता है। और देखिए शुक्र का पर्वत सुंदर है, पुष्ट है, इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं तेज ये आपके अंदर दे रहा है। चेहरे को बहुत सुंदर, मानी एक जिसको कहते हैं ना ग्लैमर, ये स्थिति दे रहा है। अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना और नई चीज़ों के प्रति रुझान रहना, चाहे नई प्रकार का फैशन हो, नए प्रकार के कपड़े हो, नई प्रकार की कोई चीज़ें हो। भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षण रहेगा, चाहे लग्जरी जीवन हो या अल्ट्रा लग्जरी जीवन हो। देखिएगा शुक्र सुख का कारक है, शुक्र आपकी हथेली में बेहतरीन है। इसके लिए ऐश्वर्य पाने के लिए आपको बृहस्पति को ठीक करना है, ठीक। अब निम्न मंगल अगर यहाँ पे देखेंगे, ये थोड़ा डाउन है, तो नज़र दोष हो सकता है, नेत्र रोग जिसको कहते हैं हम, ठीक है ना, चश्मा वगैरह चढ़ सकता है, आ, थोड़ा कन्फ्यूजन, उलझन, दुविधा रह सकती है और थोड़ा ब्लड प्रेशर की समस्या ना आए इसके लिए थोड़ा सा मंगल का ध्यान रखिएगा। यहाँ पे पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा, ये भी स्पष्ट दिखाई दे रहा है। लेकिन शनि की स्थिति देखें, यहाँ पे तो धीरे धीरे ये बहुत बढ़िया बना रहा है, लेकिन अभी बेवजह की तनाव देता हुआ दिखाई दे रहा है, या कोई ना कोई ऐसी वजह बन सकती है जो तनाव को जन्म दे। तो दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें। सूर्य आपका धीरे धीरे प्रभावी होगा, अच्छा लाभ देगा, लेकिन दिव्य सूर्य क्रिया जरूर करें। वाणी की ताकत निश्चित ही बढ़ेगी, शहद सी मीठी वाणी, और जीवन का सौंदर्य भी बढ़ेगा, ये भी दिखाई दे रहा है। चंद्रमा आपका बहुत अच्छी स्थिति में आ रहा है, मन आगे जाके बहुत मजबूत स्थिति में दिखाई दे रहा है और कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे अगर देखें तो आगे चलकर शरीर का जो हार्मोनल सिस्टम है वो बहुत बढ़िया होता हुआ दिख रहा है, जिसके कारण एक क्रिएटिव व्यक्तित्व आपका उभर कर आ रहा है। सकारात्मक सोच, छल कपट से दूर रहना, ये भी स्पष्ट तरीके से दिख रहा है। और जितने मन से सुंदर हैं, तन से भी उतनी ही ज़्यादा सुंदरता रहेगी, ये दिख रहा है यहाँ पे चंद्रमा के कारण। देखा जाए, आपने एक चीज़ पूछी थी सरकारी, प्राइवेट या टीचिंग। टीचिंग के लिए ये अच्छा नहीं है अभी। अभी प्राइवेट नौकरी आप शुरू करें, व्यापार ना करें, ठीक है ना। और आगे जब आपका बृहस्पति अच्छा होगा, आपका करियर और धन की रेखा स्पष्ट आएगी, तब जाके सरकारी नौकरी का पता चलेगा कि कितने प्रबल योग हैं। तो चले इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।